नमस्कार दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग और आप सभी लोगों का स्वागत है हमारी Apex Classes Edutech में और मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ Dr. Neelam Sharma। काफ़ी सारे बच्चे जो हैं वो लाइव जुड़ चुके हैं और जुड़ने के साथ साथ सभी बच्चे जो क्लास में आ चुके हैं, लाइव जुड़ चुके हैं, आप सभी को नमस्कार, आ, राम राम, गुड इवनिंग और आप सभी का भरपूर तहे दिल से स्वागत है इस क्लास में। आज हम क्या करने वाले हैं दोस्तों, आज हम करने वाले हैं आवर्त सारणी यानी Periodic Table को लेकर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। कल हम Periodic Table के बारे में पढ़ रहे थे, आवर्त सारणी के बारे में पढ़ रहे थे। आज हम उस आवर्त सारणी को क्या करेंगे, प्रश्नों के माध्यम से सॉल्व करेंगे, क्योंकि ये वो ही प्रश्न हैं जो कहीं ना कहीं आपके रेलवे के एग्ज़ाम में, आपके SSC के एग्ज़ाम में, आपके कहीं ना कहीं Police के एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं क्या कर चुके हैं, ये क्वेश्चंस आ चुके हैं। तो उन्हीं क्वेश्चंस को लेकर आज क्लास की शुरुआत करते हैं। और क्वेश्चंस जब होते हैं तो साथ किसका चाहिए होता है, साथ आप लोगों का चाहिए होता है। तो जुड़ जाइए क्लास से और जुड़ने के साथ साथ देखते हैं आवर्त सारणी से जुड़े प्रश्नों के उत्तरों को कितना हम लोग किस हद तक सही दे पाते हैं, इसके बारे में हम लोग क्या करेंगे आज यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो पहला प्रश्न जो आप लोगों के सामने है, आप लोगों की स्क्रीन पर है, पहला प्रश्न आवर्त सारणी का जो आप लोगों के सामने है, आपकी स्क्रीन पर है, वो है कि groups contains alkaline earth metals are, कौन से समूह होते हैं जिनमें क्षारीय पृथ्वी धातु या इसे हम क्षारीय मृदा धातु भी कह सकते हैं। ठीक है, ये जो क्षारीय मृदा धातु थी ये कल ही मैंने आप लोगों को क्लास में बताई थी कि निम्न में से Periodic Table के कौन से ग्रुप में ये जो क्षारीय मृदा धातुएं हैं ये आती हैं। जल्दी से उत्तर दे दीजिए, जितने भी बच्चे लाइव आ चुके हैं जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए, लाइक करने के साथ साथ शेयर कर दीजिए, जितना आप क्या कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं। तो जल्दी से हम लोग बताएंगे कि कौन सा ग्रुप है जिस ग्रुप में Periodic Table के जिस ग्रुप में क्षारीय मृदा धातुएं आती हैं। आ, आंसर मेरे पास सी आया है और सी के साथ साथ मेरे पास आंसर जो आया है वो ए भी आया है। अगेन सी आंसर आ रहा है। देखिए जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर बिल्कुल क्या है, सी ही है। ठीक है, what is the correct answer? Correct answer is C. जो आपका दूसरा ग्रुप होता है, समूह दो जो होता है, ठीक है, यहाँ पर क्या आते हैं, ये आपके ग्रुप्स होते हैं, ये आपके क्या होते हैं, पीरियड्स होते हैं, यानी आवर्त होते हैं, ये वर्ग होते हैं और ये आवर्त होते हैं। तो जो समूह दूसरा होता है, ग्रुप सेकंड जो होता है, उस ग्रुप सेकंड में जितने भी एलिमेंट्स आते हैं उन सभी को हम क्या कहते हैं, उन सभी को हम कहते हैं alkaline metal. Randhir Kumar ji good evening, आप लेट हो गए, थोड़ा सा लेट आज हम भी हो गए, तो ऐसी कोई बात नहीं है, आज दोनों बराबरी के बिल्कुल पायदान पर हैं। आ, तो लेट की कोई बात नहीं, आज पहला ही प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर नहीं डला हुआ है, लेकिन पहला ही प्रश्न है जिसे हमने सॉल्व किया है। तो what is the correct answer? Correct answer is C. और इस सेकेंड ए ग्रुप में आपके पास कौन सा आता है, आपके पास बेरिलियम आता है, बेरिलियम के बाद कौन सा आता है, मैग्नीशियम आता है, मैग्नीशियम के बाद आपके पास calcium, strontium, beryllium, calcium, strontium, beryllium और रेडियम। ये जो सारी धातुएं हैं, ये सारी धातुएं हैं आपके पास समूह दो की Periodic Table में, और समूह दो की इन धातुओं को हम क्या बोलते हैं, क्षारीय मृदा धातुएं, और इंग्लिश में इन्हें कहते हैं हम अल्कलाइन अर्थ मेटल। ठीक है, चलिए शुभम वेरी गुड इवनिंग, स्वागत है तुम्हारा भी इस क्लास में। जल्दी से लाइव आ जाइए और लाइव आने के साथ साथ इस प्रश्नोत्तरी में, इस क्वेश्चन आंसरिंग सेशन में जोड़िए अपने दोस्तों को, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव पढ़ना तो अपना एक अलग ही मज़ा है, वो तो चीज़ है ही, लेकिन जब उस डिस्क्रिप्शन को हम प्रैक्टिकल वे में उतारते हैं और क्वेश्चंस पे लेके आते हैं तब हमें हमारी हकीकत पता चलती है कि क्या वो जो ज्ञान है वो ज्ञान इम्प्लीमेंट भी हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। ठीक है, चलिए तो इसका बिल्कुल जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर आप लोगों के पास क्या है, C, that is second A group. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है कि समूह शून्य, ठीक है, सबसे पहले तो बात यह है कि ग्रुप जीरो जो है, ये ग्रुप जीरो कहाँ किसे जाता है, किसमें, Periodic Table में, और इसके जो तत्व होते हैं वो कौन होते हैं, इनर्ट गैसेस यानी निष्क्रिय गैसें, ठीक है, ट्रांजिशन मेटल जिन्हें हम संक्रमण धातु कहते हैं, अल्कलाई मेटल जिन्हें हम क्षारीय धातु कहते हैं, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। जल्दी से आंसर दीजिए कि जो समूह शून्य होता है, इस समूह शून्य के तत्वों को क्या कहा जाता है, और क्या इस समूह शून्य का कोई और भी नाम होता है क्या, वो भी अगर आप लोगों को पता है तो बिल्कुल बताइएगा। चलिए Mahesh Chand ji very good evening, आपका भी स्वागत है इस क्लास में। आंसर्स मेरे पास जो आ रहे हैं वो सी आ रहा है, ए आ रहा है, अगेन ए ए ए। मैक्सिमम जो आंसर आ रहा है वो मेरे पास क्या आ रहा है, ए आ रहा है। और ए क्या है आपके पास, इनर्ट गैसेस यानी निष्क्रिय गैसेस, ठीक है। और ये जो निष्क्रिय गैसें होती हैं जिन्हें हम नोबल गैसेस भी बोलते हैं, ये नोबल गैसेस या निष्क्रिय गैसेस या अक्रिय गैसें भी इन्हें बोला जाता है, ये किस में आती हैं, ये आपके Periodic Table के ग्रुप जीरो में आती है। और इस ग्रुप जीरो को, इस ग्रुप जीरो को ग्रुप 18 भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसे, ग्रुप 18 भी बोला जाता है, ठीक है। तो ग्रुप 18 या ग्रुप 0 दोनों क्या है, एक ही बात है। और इनमें जो आती हैं वो कौन सी आती हैं, आपकी अक्रिय गैसें आती हैं। और अक्रिय गैसें कौन सी होती हैं, अक्रिय गैसें होती हैं आपकी helium, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। ये सारी क्या है आपकी, ये सारी जो है आपकी अक्रिय गैसेस हैं। जीरो ग्रुप के क्या हैं, ये एलिमेंट्स हैं। सबसे कम क्या होती हैं, क्रियाशील होती हैं। इनकी अगर रिएक्टिविटी को देखा जाए तो ये जितनी भी अक्रिय गैसें होती हैं, जितनी भी निष्क्रिय गैसेस होती हैं, नोबल गैसेस भी जिन्हें हम बोलते हैं, ठीक है, वो क्या होती हैं, सबसे कम क्या होती हैं, क्रियाशील होती हैं। और सबसे कम क्रियाशील होने का रीज़न क्या होता है कि ये बिल्कुल स्थिर अवस्था में पाई जाती हैं, स्टेबल मोड में ये हमारी गैसेस होती हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न जो आप लोगों के सामने वो है कि आधुनिक आवर्त सारणी का जो विकास है वो विकास किसने किया था? Julius Meyer, John Newland, Dmitri Mendeleev या फिर मोजले। जल्दी से आंसर दीजिए, काफ़ी इजी क्वेश्चन है और इजी क्वेश्चन है तो इसका आंसर बिल्कुल होना चाहिए। बिल्कुल इसे याद कर लीजिए। अक्रिय गैसें helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, इस तरीके से Periodic Table जो है ना वो आपके मुंह पर होनी चाहिए। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हो तो बिल्कुल ये चीज़ें मुंह पे होनी चाहिए। एक फ्लो जो आता है ना उसी से पता चलता है कि हाँ भाई कहीं ना कहीं साइंस जो है ना वो हमारे दिलो दिमाग में बसी हुई है। चलिए अगले प्रश्न का जो उत्तर है वो अगले प्रश्न का उत्तर मेरे पास क्या आ रहा है, यहाँ पर डी आ रहा है। मैक्सिमम आंसर जो बच्चे दे रहे हैं वो क्या दे रहे हैं, डी दे रहे हैं। और आंसर देने के साथ साथ आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट आ, कि जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए दोस्तों, जिसने भी लाइक नहीं किया है। और लाइक करने के साथ साथ जितना आप शेयर कर सकते हैं प्लीज़ शेयर कीजिए। बहुत ताकत है आप लोगों में शेयर करने की, आ, बहुत कैपेबिलिटी है मैं जानती हूँ, और आप ही लोग हैं जो ये काम कर सकते हैं। तो कुछ जिम्मेदारी मेरी है तो कुछ जिम्मेदारी आपकी भी है, तो अपनी जिम्मेदारी को निभाना ना भूलिए और जल्दी से जुड़ जाइए क्लास से। चलिए इसका जो आंसर आ रहा है वो आंसर मेरे पास यहाँ पर क्या आ रहा है, डी आ रहा है। डी मोजले, यानी इनका पूरा नाम जो है वो पूरा नाम क्या है, हेनरी मोजले। और हेनरी मोजले ने जो मॉडर्न Periodic Table थी उस मॉडर्न Periodic Table का क्या किया था, विकास किया था। कौन से सन में किया था, ये किया था 1913 में। और ये जो आधुनिक आवर्त सारणी है ये भी मैंने आप लोगों को कल बताया था कि जो हमारी आधुनिक आवर्त सारणी है वो मेंडलीफ की आवर्त सारणी, यहाँ पर एक नाम भी है ना दिमित्री मेंडलीफ, इन्होंने जो आवर्त सारणी बनाई थी ना ये इसका आधार है। इनकी आवर्त सारणी को आधार मानकर ही ये आधुनिक आवर्त सारणी क्या की गई है, निर्मित की गई है। कुल कितने एलिमेंट्स हैं इसमें, 118 जो हैं वो 118 हमारे पास क्या थे, तत्व हैं किसमें, आधुनिक आवर्त सारणी में। चलिए बिल्कुल, और इन्होंने किससे व्यवस्थित किया था, सबसे अलग जो था मौजले की आवर्त सारणी थी, और सबसे अलग मौजले की आवर्त सारणी इसलिए थी रामकरण जी, बिल्कुल आपने सही बताया, क्योंकि इससे पहले जितने भी वैज्ञानिक थे, चाहे आपके पास डॉबरनियर आया, चाहे आपके पास डॉल्टन आया, चाहे आपके पास मेंडलीफ आया, इन सब ने क्या किया था, इन सब ने परमाणु भार के आधार पर क्या किया था, तत्वों को व्यवस्थित किया था। अब परमाणु भार तो क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं, तो कहीं हद तक तो वो क्या हो रहे थे, समान गुणों पे आ रहे थे निश्चित स्थान के बाद, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसे एलिमेंट्स थे जो एक्सेप्शन बनते जा रहे थे या अपवाद बनते जा रहे थे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जितने भी तत्व थे उन तत्वों को परमाणु भार की जगह परमाणु क्रमांक के आधार पर क्या किया, व्यवस्थित किया। और परमाणु क्रमांक के आधार पर व्यवस्थित करने की वजह से मौजले की जो आवर्त सारणी है वो मॉडर्न Periodic Table के रूप में जाने जाने लगी और एक स्टेबल Periodic Table बन गई, जो कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक क्या थी, सही थी। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है वो क्वेश्चन ये है कि कौन सी अधातु है, नॉन मेटल की बात हो रही है यहाँ पर, कौन सी अधातु है जो सामान्यतः द्रव अवस्था में पाई जाती है?
ठीक है, कौन सी अधातु है जो सामान्यतः द्रव अवस्था में क्या की जाती है, पाई जाती है? आपको बताना है यहाँ पर आंसर कि क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और मरकरी, ये चारों आपके पास क्या है, अधातु हैं। इनमें से कौन सी अधातु है जो आपके पास लिक्विड फॉर्म में पाई जा रही है? और क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, जैसा कि आपको पता है कि ये तीनों किस में आते हैं, ग्रुप 17 में आते हैं। ये तीनों किसके एलिमेंट्स हैं? ये ग्रुप 17 के एलिमेंट्स हैं, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। और इसे क्या कहा जाता है, हैलोजन ग्रुप भी कहा जाता है। फ्लोरीन भी इसके अंदर आता है और इसे हम कौन सा कहते हैं, इसे हम हैलोजन ग्रुप कहते हैं। आ, बिल्कुल जीतेश परिहार जी, ये इन्फॉर्मेशन मुझे भी मिली है। हाँ, मिली क्या है, बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है और इसका जल्दी इसका जो नोटिफिकेशन है वो भी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी कल स्क्रीन पे। Rajasthan Police जो है, उस Rajasthan Police के एग्ज़ाम की क्या आ चुकी है, डेट आ चुकी है, वो शायद छः सात आठ जो नवंबर है, उस नवंबर को आने वाले नवंबर में Rajasthan Police का जो कांस्टेबल का एग्ज़ाम था वो होना संभावित है, जिसका काफ़ी समय आ, लंबे समय से जो बच्चे हैं वो तैयारी भी कर रहे हैं, इंतज़ार भी कर रहे हैं। तो आप में से भी जो बच्चे उसकी तैयारी में जुटे हुए हैं, बिल्कुल सतर्क हो जाइए, सावधान हो जाइए, अपनी तैयारी को दोहराइए, क्लासेस से जुड़िए, जितने टेस्ट हो सकते हैं, जितने क्वेश्चंस हो सकते हैं उतने क्वेश्चंस को यहाँ पर करिए, ताकि कहीं ना कहीं निश्चित ही मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं कि जिसने भी फॉर्म भरा है उसे उसमें एग्ज़ाम में ज़रूर क्या मिलेगी, सफलता मिलेगी। तो ग्रुप 17 जो आपके पास होता है वो क्या होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है, और आपके पास एंटीमनी। चलिए, ये जो होते हैं ये हैलोजन ग्रुप कहलाते हैं और हैलोजन ग्रुप के आउटर शेल में हमेशा कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, सात इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। इसी के वजह से आ, ये जो होते हैं ये सबसे ज़्यादा प्रतिक्रियाशील भी होते हैं। चलिए अब बात करते हैं, इसका जो मैक्सिमम आंसर आ रहा है वो मेरे पास क्या आ रहा है, डी भी आ रहा है और बी भी आ रहा है। आ, तो डी तो देखो नहीं है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर क्या है, बी है। ठीक है, जब भी आपसे बात की जाती है ना कि द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है, ठीक है, नॉन मेटल, दो वर्ड आते हैं यहाँ पर, ठीक है, और दो वर्ड आपके पास क्या आते हैं, एक तो आता है द्रव धातु और एक आता है द्रव अधातु। ठीक है, इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंशिएशन पता करिए। अगर आपसे कभी ये कोई क्वेश्चन पूछे कि ऐसी कौन सी मेटल है या धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है, तो धातु के नाम पर आप क्या लिखेंगे, Hg यानी पारा। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि ऐसी कौन सी अधातु है जो किस में पाई जाती है, रूम टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है यानी द्रव अवस्था में पाई जाती है, तो वो कौन सी होती है, वो होती है आपके पास ब्रोमीन। तो ये ब्रोमीन और पारा दोनों लिक्विड फॉर्म में पाए जाते हैं, लेकिन इनमें डिफरेंस याद रखिएगा कि जो पारा या मरकरी है वो एक धातु के रूप में क्या करी जाती है, पाई जाती है, और जो ब्रोमीन है वो ब्रोमीन एक लिक्विड यानी द्रव अधातु के रूप में क्या की जाती है, पाई जाती है। ठीक है, चलिए, बिल्कुल रणधीर कुमार जी आपने सही उत्तर दिया है और भी काफ़ी सारे बच्चों ने सही उत्तर दिया था। आ, आते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
है। काफ़ी कॉमन क्वेश्चन था, इससे पहले वाला था, और उसका भी कोई गलत अगर आंसर दे रहा है तो नहीं देना चाहिए। तो बिल्कुल अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास है कि एक्टिनियम के बाद जो चौदह तत्व हैं उनको क्या कहा जाता है। ठीक है, एक्टिनियम पर्टिकुलर एक एलिमेंट है Periodic Table का, उस एक्टिनियम के बाद जो चौदह तत्व आते हैं, ठीक है, उन चौदह तत्वों को क्या कहा जाता है? Lanthanides, actinides, D block elements या फिर पी ब्लॉक एलिमेंट्स। जल्दी से आंसर दीजिए। Periodic Table आप लोगों ने पढ़ ली है कि ये जो एक्टिनाइड है, ठीक है, इस एक्टिनाइड के बाद जितने भी पर्टिकुलर चौदह तत्व आते हैं, इन चौदह तत्वों को क्या कहा जाता है? Lanthanides, actinides, D block elements या फिर पी ब्लॉक एलिमेंट्स। आंसर जो आ रहा है, मनीष मीना जी आंसर दे रहे हैं C, Ramratan A, Anu Yadav D. A, C और डी तीन आंसर तो मेरे पास आ चुके हैं। अगेन डी आंसर आ रहा है, जितेश का सी आंसर आ रहा है। आ, जल्दी से बच्चों देखिए आंसर्स मैं बताती हूँ आप लोगों को, लेकिन जिसने भी सेशन को लाइक नहीं किया है प्लीज़ लाइक कीजिए, और लाइक करने के साथ साथ अटेंडेंस तो हमें देनी है, लेकिन लाइक करने के साथ साथ आपके जितने भी दोस्त हैं जिन्हें आप इन क्वेश्चंस में अपने साथ जोड़ना चाहते हैं प्लीज़ जोड़िए, उनको कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, ग्रुप्स में डालिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो इस क्लास में आ, इन क्वेश्चन आंसरिंग सेशन में आप लोगों के साथ क्या कर सकें, जुड़ सकें। तो देखिए आंसर जो मेरे पास आ रहा है आ, वो सी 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 आ रहा है, तो बिल्कुल सी जो है इसका करेक्ट आंसर है। एक्टिनाइड के बाद, ठीक है, एक्टिनियम के बाद जो चौदह एलिमेंट्स आते हैं वो चौदह एलिमेंट्स क्या कहलाते हैं, वो कहलाते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट्स। चलिए अगला प्रश्न आप लोगों के सामने, in the modern periodic table, ठीक है, जो आपके पास आधुनिक आवर्त सारणी है, इस आधुनिक आवर्त सारणी में कौन सा और कौन सा, यहाँ पर आप लिख सकते हैं पीरियड यानी आवर्त, कौन कौन से आवर्त में लेंथेनाइड और एक्टिनाइड जो है वो क्या किए जाते हैं, पाए जाते हैं। मॉडर्न Periodic Table में कौन कौन से आवर्त में, कौन से आवर्त में तो लेंथेनाइड होते हैं और कौन से आवर्त में क्या होते हैं, एक्टिनाइड होते हैं। ठीक है, जब Periodic Table हम लोग कल पढ़ रहे थे तो नीचे दो अलग से टेबल आपको दिखाई दे रही होंगी, ठीक है, उसमें से वो क्या थे, वो आपके पास थे लेंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स। ठीक है, तो आपको बताना है कि कौन से आवर्त में लेंथेनाइड होते हैं और कौन से में आपके पास एक्टिनाइड होते हैं। देखिए आंसर मेरे पास अगेन आ रहा है ए, आ, फिर रामरतन जी बी, रेणु का ए, फिर बी, ए, बी। ए और बी में कहीं ना कहीं जंग छिड़ी हुई है बहुत तगड़ी वाली, आ, और ए और बी की जंग के साथ इसका जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर आप लोगों के पास क्या है, वो है आपके पास सिक्स और सेवन। ठीक है, यानी B is the correct answer. जिसने भी बी आंसर दिया है वो बिल्कुल क्या है, उसका करेक्ट आंसर है सिक्स और सेवन। ठीक है, जो छठा क्या होता है आपके पास आवर्त होता है, सिक्स जो पीरियड होता है या छठा जो आवर्त होता है उसमें क्या पाए जाते हैं, उसमें लेंथेनाइड्स पाए जाते हैं। ठीक है, और जो आपके पास सेवेंथ क्या होता है, पीरियड होता है, सेवेंथ पीरियड यानी सातवें आवर्त में जो Periodic Table होती है इसमें क्या पाए जाते हैं, इसमें एक्टेनाइड्स पाए जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सिक्स और सेवेंथ पीरियड जो है ये आपको याद रखना है, क्योंकि लेंथेनाइड्स और एक्टेनाइड्स जो हैं ये अलग ही क्या है, एक स्पेशल सेक्शन है इनका किसमें, Periodic Table में। आ, समूह सत्रह में, समूह सत्रह में यहाँ से एक वर्ड मैं यहाँ पे काट रही हूँ, समूह सत्रह में सबसे प्रतिक्रियाशील तत्व कौन सा है? ठीक है, समूह सत्रह में ग्रुप सेवनटीन, और ग्रुप सेवनटीन में आप लोगों को बता देती हूँ कि ग्रुप सेवनटीन जो होता है इसको हम हैलोजन ग्रुप बोलते हैं। ठीक है, और आपसे मेरा जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन ये है कि हैलोजन ग्रुप जो होता है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है, आ, ये जो हैलोजन ग्रुप होता है इस हैलोजन ग्रुप में सबसे प्रतिक्रियाशील जो तत्व होता है वो कौन सा होता है? आ, राम रतन शर्मा जी बिल्कुल आपने भी बी आंसर दिया था, आपका भी मैंने यहाँ पर नाम ले लिया है। आ, बहुत अच्छे। देखिए बच्चों जल्दी से जल्दी जितना आप लाइक और शेयर कर सकते हैं प्लीज़ कीजिए। काफ़ी अच्छे प्रश्न हैं और इसी तरह के प्रश्न आप जब अपने पिछले प्रश्न पत्र उठा के देखेंगे, क्वेश्चन पेपर्स उठा के देखेंगे तो कुछ इसी तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो आपको एग्जाम्स में देखने को मिलेंगे। आ, तो इन क्वेश्चंस के साथ जुड़िए और जुड़ने के साथ साथ अपने दोस्तों को भी जोड़िए। यहाँ पर ए आंसर आ रहा है आ, और सभी का ए आ रहा है, पूर्ण बहुमत के साथ जितने भी बच्चे हैं वो कितना आंसर दे रहे हैं वो मुझे वो मुझे दे रहे हैं यहाँ पर ए आंसर। ठीक है, तो बिल्कुल ए जो है वो ए इसका करेक्ट आंसर है। अभी अभी मैंने आपको बताया था कि जो ग्रुप 17 यानी जो हैलोजन ग्रुप होता है, इस हैलोजन ग्रुप में आने वाले तत्व जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा क्या होते हैं, क्रियाशील होते हैं। और उन सबसे ज़्यादा क्रियाशील में भी जो मैक्सिमम लेवल पे होता है, जिसने टॉप लेवल हासिल कर रखा है, वो आपके पास कौन सा होता है, वो आपके पास होता है फ्लोरीन। ठीक है, क्यों होता है ये और इस ग्रुप के सारे तत्व सबसे ज़्यादा प्रतिक्रियाशील क्यों होते हैं? क्योंकि देखिए आउटर शेल जो होती है ना, सबसे बाहरी कक्षक जो होता है इन तत्वों का, उन बाहरी कक्षक में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, सात इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। ठीक है, इसका जो आउटर मोस्ट शेल होती है, ठीक है, जो इसकी आउटर शेल होती है यानी जो बाहरी कक्षक होता है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, सात इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। अब सात इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होता है, मैंने बताया था कि हर जो एलिमेंट होता है वो अपना ऑक्टेट क्या करना चाहता है, पूरा करना चाहता है। ठीक है, तो जिसके पास सात इलेक्ट्रॉन है वो क्या चाहेगा कि कोई ना कोई उसे क्या कर दे, एक इलेक्ट्रॉन क्या कर दे, दे दे। ठीक है, जैसे ही कोई एक इलेक्ट्रॉन देगा वैसे ही उसका ऑक्टेट क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, और वो उसे एक इलेक्ट्रॉन को लेने के लिए बहुत एक्टिव मोड में रहता है। तो इसी वजह से ही जितने भी एलिमेंट होते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सभी प्रतिक्रियाशील होती है, लेकिन इनमें सबसे ज़्यादा जो प्रतिक्रियाशील होता है वो कौन सा तत्व होता है, वो होता है आपके पास फ्लोरीन, क्योंकि हैलोजन ग्रुप के आउटर शेल में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं आप लोगों के पास, सेवन इलेक्ट्रॉन्स। चलिए अगला प्रश्न आप लोगों के सामने स्क्रीन पर है और अगले प्रश्न का उत्तर जितने भी बच्चे लाइव हैं ना वो सभी देंगे, कोई भी एक भी बच्चा जो है वो छूटेगा नहीं। आ, कुश जय हिंद, रवि मालकर, चलिए बिल्कुल, रणधीर कुमार जी, आ, सभी का स्वागत है। और आप सभी देखिए अपने दो दो दोस्तों को भी अगर इस क्लास से जोड़ेंगे ना, चार चार दोस्तों को भी अगर इस क्लास से जोड़ेंगे आ, तो बहुत ही बड़ी आ, एक मेहरबानी होगी आप लोगों की। तो जुड़िए क्लास से और जुड़ने के साथ साथ जोड़ने का भी काम कीजिए। जोड़ना बहुत बड़ा काम होता है, जुड़ना तो फिर भी आसान होता है, लेकिन किसी और को जोड़ना जो होता है ना वो बहुत बड़ा क्या होता है, काम होता है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अरे रणधीर कुमार जी, मैं नहीं हूँ फादर ऑफ केमिस्ट्री, कैसी बातें करें, बहुत बड़ी बात ये हो गई है। अगली बात चलते हैं, आवर्त सारणी के सबसे बाएं स्तंभ में तत्वों का कौन सा परिवार है? सबसे बायां स्तंभ जो होता है उस सबसे बायां स्तंभ, अगर मैं इस तरीके से खड़ी हूँ तो ये दायां और ये सबसे इधर कौन सा है, बायां स्तंभ है, ठीक है। तो जो सबसे पहला स्तंभ है उसको क्या बोलोगे आप? आप बोलोगे, मैं हिंट दे देती हूँ आप लोगों को, उसको बोलेंगे आप ग्रुप वन, ठीक है। और ग्रुप वन में जितने भी तत्व होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, कल ही मैंने आप लोगों को बताया था। तो जल्दी से सभी आंसर देंगे कि ग्रुप वन के जितने भी तत्व एलिमेंट्स होते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? क्षार धातु, संक्रमण धातुएं, हैलोजन या फिर एक्टिनाइड्स। क्षारीय धातुएं, संक्रमण धातुएं, हैलोजन या फिर एक्टिनाइड्स। जल्दी से आंसर देंगे हम कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर क्या होगा। और मैक्सिमम जो आंसर है वो मैक्सिमम आंसर मेरे पास यहाँ पर क्या आ रहा है, वो आ रहा है मेरे पास ए, ठीक है। ए का मतलब ये क्या हुआ आपके पास, एल्कलाई मेटल्स, यानी इन्हें हम क्या कहते हैं, क्षारीय धातु। और जो आपका सबसे पहला ग्रुप होता है ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है ग्रुप वन। अब क्वेश्चन को देख लीजिए कैसे पूछा है इसने, कैसे पूछा। अभी तक तो पीरियड और आवर्त में क्वेश्चन पूछा जा रहा था कि कौन सा आवर्त है, कौन सा वर्ग है, ठीक है। लेकिन अब क्या पूछा इसने, पूछा सबसे बायां स्तंभ। बच्चों को कंफ्यूज करने के अलग अलग जो है तरीके हैं इन लोगों के पास। तो सबसे बायां स्तंभ पूछा तो कई बच्चे तो बाएं और दाएं में क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, दायां को बायां मान लेते हैं, बाएं को दाएं मान लेते हैं, ठीक है। तो सबसे बायां स्तंभ कौन सा होता है, ग्रुप वन होता है। ग्रुप वन के जितने भी मेटल आपके पास एलिमेंट्स होते हैं, तत्व होते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम अल्कलाई मेटल या क्षारीय धातु बोलते हैं। और वो कौन सा होता है आपके पास, हाइड्रोजन होता है, लिथियम होता है, सोडियम होता है, पोटेशियम होता है, रुबिडियम, कैल्शियम और फ्रॉन्शियम, ठीक है। ये सारे एलिमेंट्स जो होते हैं ये किस में आते हैं, ये आते हैं आपके क्षारीय धातुओं में। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। और अगला प्रश्न आप लोगों के सामने क्या है, हैलोजन क्या है?
हैलोजन ग्रुप का नाम है जितेश, हैलोजन जो है वो ग्रुप का नाम है कि ग्रुप 17 में जितने भी तत्व हैं ना, इन सभी तत्वों को साथ में मिलाकर क्या बोला जाता है, हैलोजन बोला जाता है। ठीक है, मैंने बोला ना fluorine, chlorine, bromine, iodine, antimony और यू यू एस एक एलिमेंट होता है, जिन सभी को साथ में मिलाकर क्या बोला जाता है, हैलोजन ग्रुप बोला जाता है। ठीक है, तो हैलोजन ग्रुप का नाम होता है, इसलिए ये हैलोजन हैलोजन वर्ड बाद में आ रहा है। सबसे बाहरी शेल में सात इलेक्ट्रॉनों वाले तत्वों का परिवार कौन सा है, जल्दी बताइए। ठीक है, सबसे बाहरी शेल में सात इलेक्ट्रॉन वाले तत्वों का परिवार कौन सा है। बहुत बार ये बात मेरे मुंह से अभी इस क्लास में निकल चुकी है कि ऐसा कौन सा परिवार है, ऐसा कौन सा एलिमेंट है जिसके आउटर शेल में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जा रहे हैं, सात इलेक्ट्रॉन पाए जा रहे हैं। आ, बना कुशाल सिंह हाला जी गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी लोगों का। और दोस्तों क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक और शेयर करने के साथ साथ अपनी भावनाओं को भी यहाँ पर व्यक्त कीजिए। और भावनाएं किस तरह की कि अगर आप इस क्लास में या मुझसे किसी भी तरह का इम्प्रूवमेंट चाहते हैं, किसी भी तरह का सुधार चाहते हैं, क्लास में कुछ नया टॉपिक आप लोग चाहते हैं या किसी नए तरीके से क्लास की शुरुआत चाहते हैं, तो प्लीज़ उन सभी चीज़ों को यहाँ पर शेयर कीजिए ताकि मैं जान सकूँ कि एक्चुअल में जो बच्चे इस क्लास में हैं उनकी जो पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट क्या है। मैं तो आपको टॉपिक्स और क्वेश्चन मेरी तरफ से जितना बेटर करा सकती हूँ करा रही हूँ, लेकिन फिर भी अगर आप लोगों की तरफ से कोई भी सजेशन है तो मैं बिल्कुल ओपन सजेशन वाली टीचर हूँ। आप बिल्कुल खुले दिल से अपने उन सुझावों को यहाँ पर लिख सकते हैं। अभी ना लिखना चाहें तो कमेंट बॉक्स में लिखकर छोड़ सकते हैं ताकि मैं उन्हें पढ़ सकूं और पढ़कर ये जान सकूं कि एक्चुअल में ये क्या चीज़ जो है वो यहाँ पर हो रही है। आ, बिल्कुल इसके लिए स्पीकअप करना चाहिए और काफ़ी लोग कर रहे हैं, श्रृंखला में जुड़े हुए हैं और होना भी चाहिए कि हम जिस सरकार को वोट दे रहे हैं और जिस पर विश्वास करके हम लोग सरकार बना रहे हैं, अगर वही सरकार बेरोजगारों के हितों में काम नहीं कर रही है, एक लंबे समय से बच्चे परीक्षा की तैयारी कर चुके हैं और मैं आपको बताऊं तो वो परीक्षा की तैयारी अब इस लेवल तक हो चुकी है ना कि स्टूडेंट्स में फ्रस्ट्रेशन आ चुका है। ठीक है, क्या आ चुका है, वो फ्रस्ट्रेशन लेवल पे पहुंच चुके हैं और वो पढ़ पढ़ के उस प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी में कब से बैठे हैं और वो फ्रस्ट्रेशन कहीं ना कहीं डिप्रेशन का कारण भी बन रही है। तो ये जितनी भी सोसाइटी में जो बच्चों में डिप्रेशन जैसी जो प्रॉब्लम देखी जा रही है ना, उसका बहुत बड़ा कारण है। तो ये जो कारण है, चलिए ये जो कारण है ना, इसी कारण की वजह से जो बेरोजगार हैं, बेरोजगार युवाओं की संख्या बढ़ती जा रही है। तो देश की सरकार बाकी क्षेत्रों में बहुत काम कर रही है, राफेल ला रही है और बड़ी बड़ी योजनाएं हम डेली Current Affairs की क्लास में पढ़ते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो रोजगार है उसकी आ, आ, मतलब तह पे कदम नहीं उठाए जा रहे हैं। तो हमारा पूरा अधिकार है उस आवाज़ को उठाने का कि जिस सरकार को हम वोट देते हैं, जिस पर विश्वास करके हम उस सरकार को बनाते हैं, अगर वही सरकार हमारे हितों की रक्षा नहीं कर रही है तो हमें बिल्कुल आवाज़ उठानी चाहिए। आप बिल्कुल आप लोग ट्वीट कीजिए, ट्वीट करके जोड़िए, अपने फेसबुक पे डालिए, यूट्यूब पे डालिए कि कितने लोग, ताकि सरकार तक ये आवाज़ पहुंच चुके कि आप बेरोज़गार हैं, ठीक है। कितने लोग जो है हमारे देश में क्या हैं, बेरोज़गार हैं और कहीं ना कहीं एक अच्छी नौकरी की तलाश में दिन रात क्या कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। तो ये आवाज़ बिल्कुल उन लोगों तक क्या करनी चाहिए, पहुंचनी चाहिए और आप लोग पहुंचाइए भी। चलिए, केमिस्ट्री सब्जेक्टिव, अरे सब्जेक्टिव ही तो पढ़ा रहे हैं, ऐसी क्या बात है, सब्जेक्टिव ही पढ़ाया है, क्वेश्चंस भी तो करने पड़ते हैं ना। आ, चलिए बिल्कुल आ, बिल्कुल आपको पढ़ाएंगे। और फिज़िक्स में इलेक्ट्रिक करंट पढ़ाना है कुंदन ईश्वरवाल जी, बिल्कुल इस टॉपिक को भी लेते हैं। हमने बायो और केमिस्ट्री के दो दो तीन तीन टॉपिक्स कर लिए हैं, आप बिल्कुल हम फिज़िक्स का ही कोई टॉपिक उठाएंगे। और चलिए ठीक है, चलिए एक्चुअल में क्या होता है, देखिए क्वेश्चंस के थ्रू जब कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते हैं ना, आप लोगों को डायरेक्टली एग्जाम में डील क्या करना है, आपको एग्जाम में डायरेक्टली डील किन के साथ करना है, क्वेश्चंस के साथ करना है। जो डिस्क्रिप्शन होता है ना, वो डिस्क्रिप्शन तो हमें बहुत जगह मिल भी जाता है और हम पढ़ भी लेते हैं और मैं भी कराती ही हूँ डिस्क्रिप्शन आपको, लेकिन वो जो क्वेश्चंस के साथ डील करने वाली जो प्रॉब्लम होती है ना, वो बच्चों के साथ बहुत होती है कि आपको कॉन्सेप्ट आता है, ठीक है, जैसे सेकंड एक ग्रुप बहुत सारे लोगों को आता है, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों ने गलत बताया क्योंकि मैंने कल ही क्लास में बताया। तो क्वेश्चंस जो है ना, वो क्वेश्चंस बाद में ही करेंगे, अभी भी बाद में किए, लेकिन Periodic Table में जो है ना, Periodic Table को आप क्वेश्चंस के मीडियम से ही बहुत अच्छी तरह क्या कर सकते हो, समझ सकते हो। बाकी एलिमेंट्स जो हैं कि 18 ग्रुप में कौन सा है, 17 में कौन सा है, 16 में कौन सा है, 15 में कौन सा है, उनको क्या कहा जाता है, ये Periodic Table ज़्यादा तो याद करने वाली चीज़ है, इसको समझने वाले जो मैटर है वो चीज़ किस में आती है, क्वेश्चन में होंगे। और फिजिक्स जो नेक्स्ट आपका टॉपिक है, आ, बिल्कुल मैं आप लोगों को बहुत श्योरिटी के साथ कह रही हूँ कि इस टॉपिक के बाद, ठीक है, यानी कल से ही, आ, कल नहीं तो परसों से ही आपका जो फिजिक्स है ना, वो फिजिक्स क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। हम नया टॉपिक जो है वो फिजिक्स का ही स्टार्ट करेंगे और बिल्कुल बेसिक जो टॉपिक है उस बेसिक टॉपिक्स के उस फिजिक्स की क्या करेंगे, शुरुआत करेंगे। तो आप, आप और आपके जितने भी दोस्त जो हैं वो फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं, उन्हें भी इस क्लास से जोड़िएगा और लाइएगा, ताकि उस भरी पूरी क्लास के साथ पढ़ने में एक अलग ही जो मज़ा है वो भी हमें मिल सके। तो देखिए, आउटर शेल में सात इलेक्ट्रॉन वाले तत्वों का परिवार कौन सा होगा, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारे पास क्या होगा, हैलोजन होगा, ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा हमारे पास, हैलोजन होगा। हैलोजन जो ग्रुप हमने पढ़ा, ठीक है, उस हैलोजन ग्रुप में कितने कौन सा, इसको कौन सा ग्रुप कहते हैं हम, सेवनटीन्थ ग्रुप कहते हैं, ठीक है, सत्रहवां ग्रुप कहते हैं। और इस हैलोजन ग्रुप में जितने भी एलिमेंट होते हैं इनकी जो ये सबसे बाहरी शेल होती है, इस बाहरी शेल की एक क्वालिटी है कि इस बाहरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, सात इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। और जिसके पास सात इलेक्ट्रॉन होते हैं वो अपना ऑक्टेट क्या करना चाहता है, पूरा करना चाहता है। और उस ऑक्टेट को पूरा करने के चक्कर में वो कहीं ना कहीं रिएक्ट करना चाहता है दूसरे एलिमेंट के साथ, ताकि कोई उसे एक इलेक्ट्रॉन दे दे और जैसे ही उसके पास एक इलेक्ट्रॉन आए वैसे ही वो अपने ऑक्टेट को क्या कर ले, पूरा कर ले। तो ये बहुत ही एक्टिव मोड में रहते हैं, इसलिए ये जो तत्व होते हैं ये सबसे ज़्यादा क्या होती है आपके पास प्रतिक्रियाशील होते हैं। केमिस्ट्री पूरी करवाऊंगी, मैंने तो अभी बायो भी पूरी नहीं करवाई है विनय, आ, मैं बायो भी पूरी करवाऊंगी, केमिस्ट्री भी पूरी करवाऊंगी, लेकिन हम किसी एक ही सब्जेक्ट को कंटिन्यूस मोड में लेके नहीं चल रहे हैं। मैंने बायो के कुछ चैप्टर कराए, फिर मैंने केमिस्ट्री का कुछ ट्विस्ट बीच में दिया, अब मैं फिजिक्स के कुछ चैप्टर कराऊंगी, लेकिन होंगे तीनों के ही चैप्टर्स कंप्लीट। तो हम एक रोटेशन में चलेंगे, कुछ बायो के, कुछ केमिस्ट्री के और कुछ फिजिक्स के, एक ही स्ट्रीम को लेके कंटिन्यूस वे में नहीं चलेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है कि निम्नलिखित में से कौन हमेशा एक समूह में ऊपर से नीचे जाने पर बढ़ता है। अब ये इसकी प्रॉपर्टीज की बात आ गई, ठीक है। अब ये प्रॉपर्टीज क्वेश्चन से क्या हो जाएगी, बिल्कुल आप लोगों के सामने क्या हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी। और लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी इस आ, को लेकर मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो ये प्रॉपर्टी है धात्विक चरित्र, विद्युत ऋणात्मकता, ऑक्सीडाइजिंग कैपेसिटी और कम करने की प्रवृत्ति, ये सारे क्या हैं, ये आपके पास प्रॉपर्टीज हैं। और इसमें पूछा जा रहा है कि कौन हमेशा एक समूह में ऊपर से नीचे जाने पर क्या होती है, बढ़ती है, ठीक है। ऊपर से नीचे मतलब आप अगर इस ग्रुप में इस तरीके से मूवमेंट करोगे तो इसमें से आपका जो मेटेलिक कैरेक्टर है वो बढ़ जाएगा, या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो बढ़ जाएगी, या ऑक्सीडाइजिंग कैपेसिटी जो है वो बढ़ जाएगी। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो आप लोगों को क्या करना है, देना है, ठीक है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जल्दी से स्क्रीन पर होना चाहिए कि ऊपर से नीचे जाने पर किसकी आ, क्या चीज़ है जो आ, वो क्या होती है, बढ़ती है, धात्विक चरित्र, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ऑक्सीडाइजिंग कैपेसिटी या फिर रिड्यूस करने की जो कैपेसिटी होती है वो। आंसर मेरे पास ये आ रहा है, आंसर जो आ रहा है वो आंसर मेरे पास यहाँ पर आ रहा है बी। अमरजीत जो है वो ए आंसर दे रहा है, उमेश जो है वो सी आंसर भी दे रहे हैं। देन अगेन मेरे पास बी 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 आंसर आ रहा है। विद्युत ऋणात्मकता, तो देखिए एक बात बता देती हूँ मैं, जितने भी बच्चे विद्युत ऋणात्मकता आंसर दे रहे हैं ना वो तो बिल्कुल क्या है, गलत है, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होती है वो अपोजिट डायरेक्शन में क्या करती है, इंक्रीज होती है। यानी जब भी आप Periodic Table में नीचे से ऊपर की तरफ मूव करते हो, ठीक है, तो आपके जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है एलिमेंट्स की, ठीक है, क्या होती है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होती है, ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, नीचे से ऊपर जाने पर क्या होती है, इंक्रीज होती है। इंक्रीज मतलब बढ़ती है। और जैसे ही आप ऊपर से नीचे की तरफ गति करोगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी या विद्युत ऋणात्मकता जो होगी वो क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। ठीक है, तो ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला जो कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट तो क्या हो गया भाई, गलत हो गया। ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या हो गया आपके पास, गलत हो गया, क्योंकि ऊपर से नीचे आने पर, ऊपर से नीचे जाने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती नहीं है, क्या होती है, घटती है। तो जिसने भी बी ऑप्शन दिया है वो बी ऑप्शन तो क्या हो गया इसका, गलत हो गया। अगली बात हम किसकी करते हैं, अगली बात हम करते हैं इसके धात्विक चरित्र की, ठीक है, या टेंडेंसी टू गेट रिड्यूस्ड की। ठीक है, धात्विक चरित्र यानी मेटेलिक कैरेक्टर की भी जब बात की जाती है तो धात्विक चरित्र भी क्या होता है, ऊपर से नीचे आने पर क्या होता है आपका, बढ़ता नहीं है बल्कि क्या होता है, घटता है। ऑक्सीडाइजिंग कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो ऑक्सीडाइजिंग कैपेसिटी जो होती है वो क्या करती है, ऊपर से नीचे आने पर क्या होती है, बढ़ती है। जो ऑक्सीकरण करने की क्षमता होती है ना, वो ऑक्सीकरण करने की जो क्षमता होती है वो ऊपर से नीचे आने पर क्या होती है, बढ़ती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो करेक्ट आंसर आप लोगों के पास क्या होगा, सी होगा। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने कि इनमें से कौन सा आवर्त सारणी का आवर्त गुण नहीं है, which of the following is not a periodic property of periodic table. ठीक है, कौन सा ऐसा गुण है जो आवर्त सारणी में पाया ही नहीं जाता, विद्युत ऋणात्मकता, परमाणु आकार, रेडियोधर्मिता या फिर इलेक्ट्रॉन बंधुता। अगले क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जो है वो करेक्ट आंसर मेरे सामने होना चाहिए कि निम्न में से कौन सा आवर्त सारणी का आवर्त गुण है नहीं जो आवर्त सारणी के तत्वों में पाया ही नहीं जाता। आप देखिए विद्युत ऋणात्मकता की तो अभी अभी हमने बात की है, तो विद्युत ऋणात्मकता तो पाई जाती है, परमाणु का आकार भी पाया जाता है, क्योंकि जब तत्वों की बात कर रहे हैं तो तत्व क्या है, अपने आप में एक परमाणु है और परमाणु का आकार जैसे बढ़ेगा घटेगा वैसे उसकी परमाणविक त्रिज्या पर भी क्या पड़ेगा, असर पड़ेगा। रेडियो एक्टिविटी जो है वो रेडियो एक्टिविटी भी इसमें पाई जाती है, क्योंकि यूरेनियम एक एलिमेंट है, आप लोगों को पता है, बानवे यूरेनियम 235 जो हम पढ़ते हैं, पोलोनियम हम पढ़ते हैं, ये बहुत सारे एलिमेंट ऐसे हैं जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं, जो रेडियो धर्मिता को क्या करते हैं, दर्शाते हैं। तो ऊपर वाले जो तीन एलिमेंट हैं, ये तीन एलिमेंट के गुण जो हैं ये तो आवर्त गुण हैं, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन अफिनिटी होती है यानी जो इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है, ये इलेक्ट्रॉन बंधुता जो होती है वो आवर्त सारणी में नहीं पाई जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न आप लोगों के सामने कि आवर्त सारणी के किस समूह को आवर्त सारणी का समूह जीरो भी कहा जाता है। ठीक है, शून्य समूह का दूसरा नाम क्या है? अभी अभी आप लोगों को मैंने बताया था कि जो शून्य समूह है उस शून्य समूह का दूसरा नाम क्या है, उसे किस दूसरे समूह के नाम से क्या किया जाता है, जाना जाता है। ठीक है, और उम्मीद करती हूँ कि बहुत सारे जो बच्चे हैं ना वो इस क्वेश्चन का क्या देने वाले हैं, अब सही आंसर देने वाले हैं, गलत कोई भी इस क्वेश्चन का आंसर नहीं देगा। तो जल्दी से बताइए कि ग्रुप शून्य को अन्य किस समूह के नाम से जाना जाता है? ग्रुप 18, ग्रुप 10, ग्रुप 12 या ग्रुप 6? चलिए देखिए कितना शानदार आंसर आया ना। मैंने कहा ना कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिस क्वेश्चन का आंसर जो है ना वो आप सभी लोग बहुत क्विकली और इमीडिएटली रिस्पॉन्स दोगे। तो बिल्कुल जो ग्रुप 18 है, ठीक है, वो ग्रुप 18 जो है वो आपके सामने क्या है, करेक्ट आंसर है। और ग्रुप 18 अमरजीत सिंह जी हैलोजन नहीं होता है। ग्रुप 18 जो होता है वो शून्य समूह होता है, जिसे क्या की जाती है, जिसे कहा जाता है अक्रिय गैसें कहा जाता है। जितनी भी अक्रिय गैसें या जो आपकी नोबल गैसेज होती हैं जिनकी खोज रेंजर रेले ने की थी, ठीक है, अक्रिय गैसों की खोज किसने की थी, रेंजर रेले ने की थी। उसमें हीलियम जो है वो सबसे हल्की क्या है, गैस है, ठीक है। तो अक्रिय गैसें जो हैं जिन्हें नोबल गैसेस कहा जाता है, और वो कौन सी है आपके पास, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ठीक है। ये जो सारी गैसें हैं ये ग्रुप 18 में पाई जाती हैं, जिन्हें हम शून्य समूह के नाम से भी क्या करते हैं, जानते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल जो ए है वो ए इसका क्या होगा, करेक्ट क्या होगा हमारे पास आंसर होगा। और जितने भी बच्चों ने सेशन को लाइक नहीं किया, जल्दी से पसंद कीजिए, लाइक कीजिए, लाइक बटन प्रेस कीजिए अगले क्वेश्चन का आंसर देने से पहले, क्योंकि अगला क्वेश्चन भी बिल्कुल चाकू की मदद से कटने वाला क्वेश्चन है। आप बहुत जल्दी ही इसका केक काट देंगे कि चाकू की मदद से निम्नलिखित में से किस धातु को काटा जा सकता है, ठीक है। कौन सी ऐसी धातु है, ठीक है, कौन सी ऐसी धातु है जिसे चाकू की मदद से क्या किया जा सकता है, काटा जा सकता है। हाँ बिल्कुल, हीलियम बलून में भरा जाता है, गुब्बारों में जो है वो क्या भरी जाती है, हीलियम गैस भरी जाती है, जिससे वो गुब्बारे क्या होते हैं, सबसे हल्की गैस होती है और हवा में क्या करते हैं, उड़ते हैं। चलिए आंसर मेरे पास आने लगा है, ए आने लगा है, सोडियम सोडियम सोडियम। आ, बिल्कुल देखिए बिल्कुल मलाई मक्खन वाला क्वेश्चन है ये, और इसका करेक्ट आंसर क्या होगा हमारे पास, सोडियम होगा, ठीक है। सोडियम एक ऐसी धातु है जिस सोडियम धातु को क्या किया जा सकता है, चाकू से काटा जा सकता है। मतलब ये पनीर की तरह होती है, जैसे पनीर होता है ना, चाकू से बहुत इजीली कट जाता है, सेम वही जो स्ट्रक्चर होता है ना, वही पैटर्न किसका होता है, सोडियम का होता है। और सोडियम को हमेशा आपने देखा होगा कि एक भूरे रंग की बॉटल में आ, जो मिट्टी का तेल होता है उसके अंदर क्या, कैरोसिन के अंदर रखा जाता है लैब में। अगर आप केमिस्ट्री लैब में गए होंगे और आप लोगों ने क्या देखा होगा, केमिस्ट्री लैब में सोडियम देखा होगा, तो सोडियम को हमेशा हम सैपल से उठाते हैं और इसे ब्राउन कलर की बॉटल में कैरोसिन के अंदर रखा जाता है, क्योंकि सोडियम ऑक्सीजन के साथ बहुत जल्दी क्या कर लेता है, रिएक्ट कर लेता है। जैसे ही वो बाहर आता है और जैसे ही उसे ऑक्सीजन मिलते हैं तो वो ऑक्सीजन के साथ बहुत इमीडिएटली रिएक्ट कर लेता है, और अगर आपने उसको हाथ से पकड़ लिया तो आपका हाथ भी क्या हो सकता है, जल सकता है, ठीक है। तो इसलिए जितने भी बच्चे केमिस्ट्री लैब में गए होंगे ना, आ, उन केमिस्ट्री लैब में उन केमिस्ट्री लैब में आप लोगों ने देखा होगा सोडियम का स्ट्रक्चर वो बिल्कुल पनीर की तरह होता है। बिल्कुल ये जो क्वेश्चन है ना, ये मैंने कहा ना मलाई मक्खन क्वेश्चन है और बहुत सारे एग्जाम से बहुत टाइम्स पूछा जा चुका है, तो आप लोगों के सामने भी बिल्कुल लाना था और क्लियर होना चाहिए। अगला question, which of the following element have maximum electronegativity. इनमें से कौन सा एलिमेंट है जिसमें सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता जो होती है वो पाई जाती है? ठीक है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो विद्युत ऋणात्मकता पाई जाती है वो कौन सा एलिमेंट है, आप लोगों को बताना है। चलिए जल्दी से बताइए। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 80% एग्जाम में आता रहता है। हाँ भैया, बहुत फेमस क्वेश्चन है, सेलिब्रिटी क्वेश्चन था वो, और सेलिब्रिटी क्वेश्चन का आंसर जो है वो सबने काफ़ी हद तक सही दिया है, तो आप लोग भी सब सेलिब्रिटी बन चुके हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए, अब सेलिब्रिटी बना दिया है आप लोगों को, और जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए क्लास को जितना आप कर सकते हैं। जोड़िए अपने दोस्तों को और पता लगाइए कि जिस प्रश्न का उत्तर आपको आता है क्या उन्हें भी आता है या नहीं आता है। चलिए आंसर मेरे पास आ रहा है यहाँ पे fluorine, bromine, chlorine, B B B B क्या है हमारे पास? बी यहाँ पर ब्रोमीन है, आ, फिर क्लोरीन फर्स्ट है और नीचे है chlorofluoro, C F, C F होता है क्लोरोफ्लोरो, ठीक है। सी एफ सी आपने सुना होगा ना, सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ऐसे जो सी एफ है वो सिर्फ क्या है, क्लोरोफ्लोरो, जो क्लोरीन और फ्लोरीन से मिलकर बनता है, ठीक है। और क्या है आपके पास, सी यानी कार्बन। चलिए अब ये बताने से पहले आप लोगों को एक चीज़ बता देती हूँ कि अगर आपसे कोई पूछे कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की खोज किसने की थी, तो जैकब बर्जीलियस ने की थी। किसने करी थी? जैकब बर्जीलियस। जैकब बर्जीलियस नाम का जो वैज्ञानिक था, उस वैज्ञानिक ने कौन से सन में, सन 1811 में, ठीक है, 1811 में, 1811 में इन्होंने किसको खोजा था, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को क्या किया था, खोजा था। सिर्फ इन्होंने बताया था कि एक्चुअल में जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी या जो विद्युत ऋणात्मकता है वो विद्युत ऋणात्मकता होती क्या है, ठीक है। अब अगली बात जो आई वो अगली बात क्या आई, अगली बात ये आई कि इन्होंने ये कहा आ, कि ये जो विद्युत ऋणात्मकता है इसको एक स्केल भी होना चाहिए। हमें पता तो होना चाहिए कि Periodic Table में जितने भी एलिमेंट हैं उन एलिमेंट की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो एक्चुअल में होती कितनी है, ताकि हम उनको कंपेयर कर सकें, ठीक है। तो जैसे ही हमने उनको कंपेयर किया तो उसके लिए लाइनस पॉलिंग स्केल बनाया गया। लाइनस नाम का एक वैज्ञानिक था जिन्होंने लाइनस पॉलिंग क्या बनाया, स्केल बनाया। ये लाइनस पॉलिंग स्केल, अगर आपके एग्जाम में कभी क्वेश्चन आए, बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है, नहीं देखा जाने वाला क्वेश्चन है कि ये जो लाइनस पॉलिंग स्केल है, आप कोई नहीं बताएगा आपको, लाइनस पॉलिंग स्केल जो है इस स्केल से किसका मापन किया जाता है या ये स्केल किस प्रतिकूल नमूने को बताता है, तो ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को बताता है। लाइनस पॉलिंग स्केल किसको बताता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को बताता था। और इन्होंने इसको लेके क्या बनाया था, ये स्केल बनाया था। कौन से सन में बनाया था, वो बनाया था 1932 में। 1811 में तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की खोज की थी जैकब बर्जीलियस ने, और 1932 में जो आपके पास लाइनस पॉलिंग था, इन्होंने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का क्या बनाया था, एक स्केल बनाया था, ठीक है। और जितनी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आप लोगों को पता होगी कि जितनी विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा होगी किसी भी तत्व की, वो तत्व क्या करेगा, बहुत मजबूती से अपने इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, किसी के साथ कोवेलेंट सहसंयोजी रूप में शेयर कर पाएगा। तो अब आपसे प्रश्न जो था वो प्रश्न ये था कि इनमें से सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता जो है वो विद्युत ऋणात्मकता किस एलिमेंट की है। आ, तो मेरे पास आंसर आया क्लोरीन भी आया, फ्लोरीन भी आया। आ, और अब मैं बताती हूँ कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, सी एफ होगा, क्लोरोफ्लोरो, ठीक है। आपने क्लोरीन बोला और फ्लोरीन बोला, ठीक है। तो क्लोरीन और फ्लोरीन अगर ज़्यादा हैं तो जब ये दोनों साथ में मिल जाएंगे तो इनकी विद्युत ऋणात्मकता दोनों की क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी। और अगर आपको बताऊं तो क्लोरीन की विद्युत ऋणात्मकता जो है, ठीक है, सॉरी कार्बन और फ्लोरीन, क्लोरोफ्लोरो का मतलब यहाँ पर कार्बन और फ्लोरीन, तो कार्बन की जो विद्युत ऋणात्मकता है वो है आपके पास 2.55 और इसमें जो फ्लोरीन है, इस फ्लोरीन की जो विद्युत ऋणात्मकता है वो है आपके पास 3.98, ठीक है। अब इन दोनों को आप जब जोड़ोगे तो इस CF की टोटल विद्युत ऋणात्मकता आपके पास आ जाएगी। और इसी के अपोजिट में अगर आपको बताऊं तो ब्रोमीन की जो विद्युत ऋणात्मकता है वो होती है 2.96, ठीक है, और क्लोरीन की जो विद्युत ऋणात्मकता होती है वो होती है 3.16 और खाली कार्बन की जो विद्युत ऋणात्मकता होती है वो होती है 2.55। तो आप बताइए इन चारों में से सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता किसकी हुई? तो सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता किसकी हुई? क्लोरोफ्लोरो की हुई, यानी CF की हुई, क्योंकि CF में कार्बन भी है और फ्लोरीन भी है, ठीक है। और इन दोनों को जब हमने जोड़ा तो इसकी विद्युत ऋणात्मकता इन तीनों के कंपैरेटिवली क्या हो जाएगी, सबसे ज़्यादा हो जाएगी। ये इंफॉर्मेशन है, आप इस लाइनस पॉलिंग स्केल को ज़रूर पढ़िएगा दोस्तों। इसमें जितने भी Periodic Table के एलिमेंट्स हैं उन सभी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को बताया हुआ है। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मैंने आपको बताया कि जब भी आप Periodic Table में नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है, जब भी Periodic Table में आप नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ते हैं तो ये जो आपकी विद्युत ऋणात्मकता है, ये विद्युत ऋणात्मकता भी क्या होती है, बढ़ती है, ठीक है। और अगर आप Periodic Table में ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, घटती है, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को क्या करनी है, ध्यान रखनी है। किसके बारे में, ये ध्यान रखनी है आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में। चलिए अगली बात करते हैं, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। और अगला प्रश्न आप लोगों के सामने है कि निम्नलिखित गैसों में से आवर्त सारणी में सबसे हल्की जो गैस है वो कौन सी है, ठीक है। आप लोगों के पास में ऑप्शन है आ, बाबा योगेश जी, बिल्कुल आपने सही आंसर बताया। और जितने भी बच्चे नए क्लास में जुड़े हैं लाइव में, जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए दोस्तों, और जितना आप शेयर कर सकते हैं उतना शेयर कीजिए।
और ये काम आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं, मुझे पता है। आ, बात करते हैं कि निम्नलिखित गैसों में से आवर्त सारणी में सबसे हल्की गैस कौन सी है? ऑक्सीजन, मीथेन, नाइट्रोजन या फिर हाइड्रोजन। आंसर मेरे पास यहाँ पर आ रहा है बी। Then Baba Yogesh ji answer दे रहे हैं डी। चलिए जल्दी से जितने भी बच्चे क्लास में लाइव हैं सभी आंसर देंगे। जब सबका आंसर आ जाएगा तब मैं बताऊंगी कि एक्चुअल में जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का क्या है। सबसे हल्की गैस पूरी आवर्त सारणी में कौन सी है? अगर आपसे पूछा जाए तो बिल्कुल इसका जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर आप लोगों के पास क्या होगा? फोर्थ यानी हाइड्रोजन। आवर्त सारणी में पाई जाने वाली सबसे हल्की गैस कौन सी है? हाइड्रोजन, जिसका परमाणु क्रमांक क्या होता है? एक, और जिसको एक कोने में ऊपर हमने क्या कर दिया, रख दिया है, क्योंकि इसकी जो स्थिति है वो बहुत विवादपूर्ण है। ठीक है, हाइड्रोजन की जो स्थिति है वो क्या है? बहुत ही विवादपूर्ण है। क्यों? क्योंकि ये धातु और अधातु दोनों की तरह व्यवहार करती है, तो समझ ही नहीं पाए कि ये एक्चुअल में धातु है या एक्चुअल में क्या है, अधातु है। आवर्त सारणी के सबसे कम प्रतिक्रियाशील जो तत्व हैं वो कौन से हैं? ठीक है, आवर्त सारणी के सबसे कम प्रतिक्रियाशील जो तत्व हैं वो कौन से हैं? वो है आपके पास क्षारीय धातु, क्षारीय पृथ्वी धातु, संक्रमण धातु या फिर उत्कृष्ट गैस। जल्दी से आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? अल्कलाई मेटल, क्षारीय मृदा धातु यानी अल्कलाइन अर्थ मेटल, संक्रमण धातु या फिर उत्कृष्ट गैस या नोबल गैसेस। चलिए बहुत ही अच्छा बच्चों, और जिसने भी डी आंसर दिया है यानी नोबल गैसेस, ठीक है, ये नोबल गैसेस इसका सबसे करेक्ट आंसर है, क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बताया था कि ग्रुप जीरो या ग्रुप अठारह, शून्य समूह या अठारह समूह में क्या पाई जाती हैं? अक्रिय गैसें पाई जाती हैं। और ये अक्रिय गैसें स्वभाव से क्या होती हैं? स्थिर होती हैं और सबसे कम जो होती हैं वो प्रतिक्रियाशील होती हैं। ये जल्दी से किसी के साथ भी क्या नहीं करती, रिएक्ट नहीं करती हैं। परमाणु संख्या छियालीस का तत्व जो है वो किस ब्लॉक में निहित है? देखिए ब्लॉक पर क्वेश्चन आ चुका है। हमारे पास चार उपखंड होते हैं, के एल एम एन तो हमने कक्षक पढ़े थे और कक्षक के बाद मैंने बताया था कि ये होटल है और होटल के अंदर भी रूम्स हैं। ठीक है, तो हर एक कक्षक के अंदर चार क्या होते हैं, उपकक्षक होते हैं, वो होते हैं S block, P block, D block और एफ ब्लॉक। ठीक है, तो ये एस पी डी एफ जो ब्लॉक है इसमें परमाणु संख्या यानी 46 जिसका एटॉमिक नंबर है, तो सबसे पहले तो हमें भी ये पता होना चाहिए कि जिसका एटॉमिक नंबर 46 है वो एलिमेंट एक्चुअल में है कौन सा। ठीक है, जिसका एटॉमिक नंबर क्या है 46 है, वो एलिमेंट एक्चुअल में है कौन सा, तो सबसे पहले तो हमें यही पता होना चाहिए। और वो जो आपके पास एटम है वो है पैलेडियम। ठीक है, 46 एटॉमिक नंबर जिसका है वो क्या है आपके पास, पैलेडियम है। ठीक है, अब आपको ये बताना है कि ये जो पैलेडियम है, ये पैलेडियम जो है ये कौन से ग्रुप में आता है। तो मेरे पास आंसर जो आ रहा है वो सी भी आ रहा है और वो डी भी आ रहा है। चलिए आ, तो जो भी डी ब्लॉक आंसर दे रहा है ना, जो भी क्या आंसर दे रहा है डी ब्लॉक, डी ब्लॉक का मतलब क्या है? डी ब्लॉक का मतलब है आवर्त पांच और ग्रुप दस, ठीक है। जो नंबर छियालीस का एलिमेंट है वो पैलेडियम है। ये जो पैलेडियम है ये पांचवें आवर्त और दसवें समूह में आता है और कौन से खंड में आता है? डी ब्लॉक एलिमेंट के नाम से क्या किया जाता है, जाना जाता है। तो जिसने भी डी ब्लॉक आंसर दिया है एग्जैक्टली करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न, हेनरी मॉजले द्वारा आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को किस हिसाब से व्यवस्थित किया गया था? हेनरी मॉजले द्वारा आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को किस हिसाब से, किस तरह से व्यवस्थित किया गया था? भौतिक गुणों के आधार पर, उनके रासायनिक गुणों के आधार पर, उनकी जनसंख्या के आधार पर, या फिर उनकी परमाणु संख्या के आधार पर। ठीक है, इन चारों का जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर आप लोगों को क्या करना है, देना है कि सबसे करेक्ट आंसर क्या होगा। जल्दी से बताइए हेनरी मॉजले। और मैं पूरा यकीन के साथ कह सकती हूँ कि इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो मुझे इस क्लास के सभी बच्चे जो लाइव हैं वो बिल्कुल करेक्ट देंगे। कई कई क्वेश्चंस पे मैं बहुत ज़्यादा क्या होती हूँ, श्योर होती हूँ। और देखिए डी आंसर आ रहा है, मैक्सिमम आंसर डी आ रहा है, लेकिन बी भी आ रहा है। बी क्या है, उनके रासायनिक गुण। चलिए बी भी आ रहा है। तो जो भी बी दे रहे हैं वो पता नहीं किस आधार पे दे रहे हैं, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर आप लोगों के पास क्या होगा, एटॉमिक नंबर यानी परमाणु संख्या। आपको बताया था कि हेनरी मॉजले ने जो आधुनिक आवर्त सारणी दी वो किसके आधार पर बनाई, उन्होंने परमाणु क्रमांक। उनसे पहले जितने भी वैज्ञानिक बना रहे थे, हेनरी मॉजले से पहले जितने भी वैज्ञानिक बना रहे थे वो किसके आधार पर बना रहे थे, परमाणु भार के आधार पर तत्वों को क्या कर रहे थे, व्यवस्थित कर रहे थे, जिसकी वजह से एक्सेप्शंस आते जा रहे थे, अपवाद मिलते जा रहे थे। लेकिन जब हमने परमाणु क्रमांक के आधार पर तत्वों को व्यवस्थित किया तो क्योंकि परमाणु क्रमांक क्या होते हैं, बिल्कुल निश्चित होते हैं, परमाणु क्रमांक क्या होते हैं, निश्चित होते हैं, बदलते नहीं हैं। तो इसके सत, आ, मतलब इसकी वजह से जब हमने इसके आधार पर परमाणु या एलिमेंट्स को व्यवस्थित किया तो वो बिल्कुल सही रूप में क्या हो गए, व्यवस्थित हो गए। और बिल्कुल इन्होंने जो दी थी आवर्त सारणी वो उन्नीस सौ तेरह में दी थी। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने जल्दी से देखिए कि परमाणु संख्या 55 से छियासी के तत्व जो है वो किस अवधि से संबंधित हैं। ठीक है, elements from atomic number 55 to 86 belongs to which period, यानी आपको आवर्त बताना है कि 55 से छियासी जो एलिमेंट है, ठीक है, 55 से छियासी के जो तत्व हैं वो तत्व आप लोगों के पास पर्टिकुलर किस पीरियड से या किस आवर्त से क्या है, संबंधित हैं। वो आवर्त क्या है, चौथा, पांचवा, छठा या फिर सातवां। ठीक है, जल्दी से बताइए कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर हम लोगों के पास क्या होगा। परमाणु संख्या 55 से छियासी और परमाणु संख्या 55 से छियासी के जो एलिमेंट्स हैं वो कौन से आवर्त में आते हैं।
आंसर आ रहा है मेरे पास सातवें आवर्त में, पांचवें आवर्त में डी आंसर आ रहा है और बी आंसर आ रहा है। लक्ष्मीकांत जी ने सी छः आंसर दिया है, उमेश ने भी सी आंसर दिया है। चलिए जिसने भी छः दिया है ना, छठा आवर्त, सिक्स्थ पीरियड, छठा जो आवर्त है, छठा आवर्त इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जो आपका सिक्स्थ पीरियड है किसमें, Periodic Table में, उस सिक्स्थ पीरियड में एटॉमिक नंबर 55 टू 86 क्या आते हैं, एलिमेंट आते हैं। और टोटल कितने एलिमेंट हैं इसमें, टोटल जो है इसमें 32 एलिमेंट्स हैं, ठीक है। टोटल कितने तत्व आते हैं इसमें, टोटल जो छठे आवर्त में तत्व आते हैं वो आपके पास कितने आते हैं, 32 जो एलिमेंट्स हैं वो 32 एलिमेंट्स इसमें पाए जाते हैं। और इनके अंदर लेंथेनाइड्स भी होते हैं। ये भी आप याद रखिएगा कि लेंथेनाइड कौन से आवर्त में पाए जाते हैं, जो लेंथेनाइड्स होते हैं वो लेंथेनाइड्स आपके पास छठे आवर्त में पाए जाते हैं। और जो एक्टिनाइड्स होते हैं वो एक्टिनाइड्स कौन से आवर्त में पाए जाते हैं, सातवें आपके पास आवर्त में पाए जाते हैं। तो छठा आवर्त 55 से 86 परमाणु क्रमांक के तत्व छठे आवर्त में पाए जाते हैं। टोटल कितने एलिमेंट होते हैं, 32 एलिमेंट होते हैं। और इन 32 में छठे आवर्त में जो लेंथेनाइड्स होते हैं वो लेंथेनाइड्स भी क्या होते हैं, इसमें इंक्लूड होते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। और अगला प्रश्न आप लोगों के पास है कि आवर्त सारणी में जो अंतिम मेटलॉइड है, ठीक है, धातु कर्म जो है अंतिम मेटलॉइड है, जो ना तो पूरी तरह से धातु होती है, ना तो धातु के गुण प्रदर्शित करते हैं, ना ही अधातु के गुण प्रदर्शित करते हैं, उन्हें हम मेटलॉइड्स बोलते हैं। तो अंतिम जो मेटलॉइड है वो कौन सा है, टेल्यूरियम, पोलोनियम, आर्सेनिक या फिर सिलिकॉन। जल्दी से उत्तर दीजिए कि आवर्त सारणी का सबसे अंतिम जो धातु होता है, मेटलॉइड होता है, वो मेटलॉइड कौन सा होता है, टेल्यूरियम, पोलोनियम, आर्सेनिक या फिर सिलिकॉन। चलिए देखते हैं इस प्रश्न का जो आंसर है वो आंसर मेरे पास क्या आता है। इस प्रश्न का सही उत्तर जो है वो सही उत्तर यहाँ पर कितने बच्चे देते हैं। लास्ट मेटलॉइड कौन सा है, बी आंसर आ रहा है, आर्सेनिक भी आंसर आ रहा है, डी भी आंसर आ रहा है, लेकिन मैं बता देती हूँ इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा, ए होगा। और वो क्या है आपके पास, टेल्यूरियम। टेल्यूरियम जो आपके पास मेटलॉइड है ये आवर्त सारणी की सबसे अंतिम क्या है यहाँ पर, धातु है, मेटलॉइड है। अगला प्रश्न आप लोगों के पास परमाणविक त्रिज्या से रिलेटेड, ठीक है, और वो परमाणविक त्रिज्या से रिलेटेड क्वेश्चन क्या है कि जब आधुनिक आवर्त सारणी में यानी मॉडर्न Periodic Table में हम लोग जब परमाणु त्रिज्या बढ़ती कब है, जब आवर्त में बाएं से दाएं की तरफ बढ़ते हैं, आवर्त में दाएं से बाएं की तरफ बढ़ते हैं, या आवर्त में समूह से नीचे की ऊपर तरफ जाते हैं, या इसमें से कोई भी विकल्प जो है वो सही नहीं है। काफी दिमाग लगा के और सोचकर उत्तर दीजिएगा। ये आज की क्लास का आखिरी प्रश्न है, ठीक है, और आखिरी प्रश्न के साथ हम इस क्लास को क्या करेंगे, आज अंत करेंगे और देखते हैं कि इस आखिरी प्रश्न का जो उत्तर है वो आखिरी प्रश्न का उत्तर जो है वो कितने बच्चे जो हैं वो क्या देते हैं, सही देते हैं। हम यहाँ पर बात किसकी कर रहे हैं, बात हम यहाँ पर कर रहे हैं परमाणु त्रिज्या की।
परमाणु त्रिज्या की, जिस त्रिज्या में जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन उस त्रिज्या के चारों तरफ घूमकर क्या लगाता है, चक्कर लगाता है, वो उस परमाणु की त्रिज्या होती है। और मेरे पास जो आंसर आ रहा है वो आंसर सबसे ज़्यादा जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, यहाँ पर सी आंसर आ रहा है। सी का मतलब एक समूह में जब नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं, ठीक है, तो परमाणविक त्रिज्या क्या होती है, बढ़ती है। लेकिन ये इसका करेक्ट आंसर नहीं है। जब एक आवर्त में दाएं से बाएं की ओर बढ़ते हैं, यानी इधर से इधर की तरफ जब आप मूवमेंट करोगे तो जो एटॉमिक आपकी रेडियस है, ठीक है, एटॉमिक रेडियस यानी जिसे हम परमाणविक त्रिज्या कहते हैं, उस परमाणु त्रिज्या का जो आकार है वो आकार क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। जब किसी भी आवर्त में आप लोग बाएं से दाएं की तरफ क्या करते हो, बढ़ते हो, तो आवर्त सारणी में उस पर्टिकुलर आवर्त में जो परमाणु का आकार है वो परमाणु के आकार की जो त्रिज्या है वो आकार भी बढ़ता है, और आकार बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली हमें पता है कि जो रेडियस है वो रेडियस भी उसकी क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर आपके पास क्या है, सेकेंड ऑप्शन है, दाएं से बाएं की ओर बढ़ना। ठीक है, तो ये थे बच्चों आवर्त सारणी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, जिन महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोगों ने आज किया। और इसी तरह के प्रश्न, ये एक आइडिया है आप लोगों के सामने कि इसी तरह के जो प्रश्न होते हैं ना, वो प्रश्न कहीं ना कहीं एग्जाम में आप लोगों से क्या किए जाते हैं, पूछे जाते हैं। ठीक है, तो कल मिलते हैं फिर इस क्लास में चार से पाँच, तैयार रहिएगा फिजिक्स के एक नए टॉपिक के साथ। और उस टॉपिक को हम बिल्कुल डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में पढ़ेंगे पहले, और उसके बाद फिर उसके बहुत सारे प्रश्न हम सॉल्व करेंगे, ताकि वो कंसेप्ट जो है वो हमारे माइंड में क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। तो बिल्कुल तैयार रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा उस फिजिक्स की क्लास को आपको अपने सभी दोस्तों को बताना है कि कल फिजिक्स की क्लास है, और उस फिजिक्स की क्लास को अपने ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स में क्या करना है, आपको शेयर करना है। कल फिजिक्स की क्लास के साथ एक बहुत ही अच्छे सेशन के साथ हम मिलेंगे, और उससे पहले सुबह सवा छः बजे Current Affairs की क्लास में मिलना ही मिलना है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल की क्लास में।